And welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही ज़्यादा important topic that is vitamin. जो विटामिन है आपके ये केमिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड आपके बायोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड ये जो टॉपिक है यहाँ से आपको हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एक क्वेश्चन देखने को पक्का मिलता है, तो एक नंबर तो आपके पक्का है अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हो। छोटी सी वीडियो है and to the point discussion करेंगे, ज़्यादा इलेबोरेट नहीं करते हुए चलेंगे क्योंकि आप सबको ही को पता है ये होते क्या हैं एंड क्यों इंपॉर्टेंट है एंड किस विटामिन की जो डेफिशिएंसी से हमको क्या डिजीज़ होता है। सो, अगर आप HPTET के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो डेफिनेटली यहाँ से एक मार्क्स का क्वेश्चन डेफिनेटली ही पूछा जाएगा। सो, बिना टाइम वेस्ट किए let's start. But उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो सो that आपको हर important update time to time मिलती रहे। सो, सबसे पहले बात करते हैं जो आपका विटामिन वर्ड था वो किसने डिस्कवर किया था। तो जो आपका विटामिन वर्ड था वो आपके फंक ने जो था वो डिस्कवर किया था, ठीक है। फंक ने डिस्कवर किया था, फंक ने एक नेम दिया था विटामिन। तो विटामिन्स होते क्या हैं, ये केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो कि हमारी बॉडी को वैसे तो कोई एनर्जी प्रोवाइड नहीं करते, ठीक है, ये हमारे प्रोटेक्टिव न्यूट्रिएंट्स होते हैं, ठीक है, एनर्जी तो कोई प्रोवाइड नहीं करते, बट ये किस चीज़ में हेल्प करते हैं, हमारी बॉडी में जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होती हैं उस चीज़ को करने में ये बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, ठीक है। और ये जो सिंथेसिस है विटामिन का, एक्सेप्ट जो विटामिन डी है उसके अलावा कोई भी विटामिन हमारी बॉडी में सिंथेसाइज नहीं होता है। उसके लिए हमको क्या करना पड़ता है, बाहर से एक्स्ट्रा फूड लेना पड़ता है जिसमें विटामिन्स होते हैं। जैसे हम लेमन लेते हैं अपनी डाइट में तो लेमन से क्या होता है, हमको विटामिन सी मिलता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं विटामिन्स के दो टाइप्स के बारे में, ठीक है, या दो ग्रुप्स के बारे में। तो विटामिन के जो दो ग्रुप्स है, एक है आपका जो कि है आपका वाटर सॉल्यूबल, एक है आपका फैट सॉल्यूबल, ठीक है। वाटर सॉल्यूबल मतलब जो वाटर में, जो पानी में घुल जाएगा उसको हम वाटर सॉल्यूबल बोलते हैं, और जो फैट्स में घुल जाता है उसको हम फैट सॉल्यूबल बोलते हैं। अगर आपको पता है विटामिन आपके कहाँ से कहाँ तक है, विटामिन ए होता है आपके पास, के सॉरी बी होता है, सी होता है, डी होता है, ई होता है एंड के होता है। तो इनमें से आपके दो जो हैं, बी और सी जो हैं आपके, वो क्या है, वाटर सॉल्यूबल, मतलब वो पानी में घुल जाते हैं बहुत अच्छे से, ठीक है। बट ये जो विटामिन है ये क्या करते हैं, ये फैट्स में और या आपकी जो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स है उसमें ये घुलते नहीं है। वेर एज आपके जो फैट सॉल्यूबल है वो रहते हैं आपके A, then your D, then E and K, ठीक है। तो आप इसको अगर रिवर्स में पढ़ोगे के ई डी ए, तो कीड़ा बन जाता है और कीड़ा जो है वो फैट में सॉल्यूबल है, आपको ये याद रखना है। तो आपको बहुत इजी से है, वैसे तो बहुत कंफ्यूजन हो जाता है, पर आपको याद रखना है कीड़ा जो है वो, वो, वो फैट सॉल्युबल है, वो वाटर में नहीं घुलता है, ठीक है, आपको इतना याद रखना है। अब नॉर्मली जो इंसेक्ट होता है, जो कीड़ा होता है, आप कॉकरोच बोल सकते हो, तो वो क्या है, वो पानी में नहीं घुलेगा, ठीक है, वो बिल्कुल भी नहीं घुलेगा। तो आपको याद रखना है जो आपका कीड़ा है वो क्या है, फैट सॉल्युबल है, मतलब आपके vitamin A, D, D E and K जो है वो क्या है, वो फैट सॉल्युबल है, वो पानी में नहीं घुलते हैं। वेराज आपके बी और सी जो है विटामिन वो क्या है, वाटर सॉल्युबल है, ठीक है। इतनी सी आपकी बात क्लियर होगी हो तो ये चीज़ हम बात कर लेते हैं। अब बात कर लेते हैं विटामिन्स के बारे में, उनके केमिकल नेम्स जो कि बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं उनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं, और उनसे फिर कौन सी डिजीज़ हमारी बॉडी में होती है इसको भी डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ से यही जो तीन क्वेश्चन है मेनली वो यही बनते हैं, ठीक है। तो बात कर लेते हैं विटामिन ए, जिसका केमिकल नेम रेटिनोल है, ठीक है। विटामिन ए का केमिकल नेम क्या है, रेटिनोल है, और इससे आपकी नाइट ब्लाइंडनेस जैसी बीमारी होती है इसकी डेफिशिएंसी से, ठीक है, या टेरर ऑफ इन्फेक्शंस हो जाता है आपके लिए। अब बात कर लेते हैं इसकी सोर्स क्या रहेगा, आपका egg, milk, paneer, green vegetables, fish and liver जो रहेगा वो क्या है, लिवर ऑयल जो रहेगा वो क्या रहेगा, इसका सोर्स रहेगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं बी वाले को हम बाद में डिस्कस करेंगे क्योंकि यहाँ पर एट हमने डिस्कस करने हैं बी में, तो इनको बाद में डिस्कस करेंगे। फिर हम बात करते हैं विटामिन सी की। विटामिन सी का क्या बोला जाता है, तो उसको बोला जाता है एस्कॉर्बिक एसिड। सो आपका जो एस्कॉर्बिक एसिड है वो किसका केमिकल नेम है, तो आपको पता होना चाहिए वो विटामिन सी का केमिकल नेम है। ये केमिकल नेम्स याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इतने से तो केमिकल नेम्स आप फटाफट याद कर सकते हो उनको, ठीक है। तो आपका जो विटामिन सी है वो किस चीज़, क्या डेफिशिएंसी क्रिएट करता है, इसकी डेफिशिएंसी से क्या डिजीजेस क्रिएट होते हैं बॉडी में, तो आपके जो रहता है एस्कॉर्बिक एसिड से या विटामिन सी से जो आपका रहता है वो क्या रहता है, स्कर्वी या स्वेलिंग ऑफ गम्स रहता है। आपको पता है आपके जितने भी सिट्रिक फ्रूट्स हैं उसमें सब में एस्कॉर्बिक एसिड पाया जाएगा। तो आपका जो है lemon, orange, tomato, sour substances like chilli etcetera contains your vitamin C, ठीक है। अब बात कर लेते हैं विटामिन डी की, जो जिसका जो आपका क्या नाम है, केमिकल नेम क्या है, आपको पता है ना, विटामिन सी डी जो है वो आपका, उसका केमिकल नेम क्या है, कैल्सीफेरोल है। आप इसको सिर्फ इतना सा याद रख सकते हो, कैल्सीफेरोल उसका केमिकल नेम है और इसकी डेफिशिएंसी से रिकेट्स होती हैं। मतलब अगर आपके बॉडी में विटामिन डी की कमी है तो आपको क्या होगा, कैल्शियम लैक करेगा आपकी बॉडी में, ठीक है। और आपकी बॉडी में अगर कैल्शियम लैक करेगा तो वो आपकी जो कैल्शियम से रिलेटेड डिजीजेज होती है, जैसे आपके बोन्स में प्रॉब्लम्स आना स्टार्ट हो जाती हैं, ये आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है। एंड आपको कहाँ से फिश, लिवर ऑयल से, मिल्क से, एग से क्या हो जाता है, आपके विटामिन डी की कमी पूरी हो जाती है। नेक्स्ट आपका हम बात करेंगे विटामिन के का, तो विटामिन के का केमिकल नेम क्या है, फाइलोक्विनोन है। ये आपको याद करना है और ये आपके जो ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है, ठीक है। विटामिन के आपकी ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है, मतलब अगर उसकी डेफिशिएंसी होगी तो आपकी जो ब्लड क्लॉटिंग है उसमें डिले हो जाएगी। क्या हो जाएगी? डिले हो जाएगी, टाइम से क्या होगा, ब्लड क्लॉटिंग नहीं होगी। आपके ग्रीन वेजिटेबल्स में, टमाटो में क्या पाया जाता है? विटामिन के पाया जाता है, ठीक है। इसमें आपका विटामिन ई जो है वो मिसिंग है, तो विटामिन ई का हम डिस्कस कर लेते हैं। तो विटामिन ई की बात करें तो विटामिन ई का आप लिख लीजिए, इसमें मिसिंग है। विटामिन ई का जो केमिकल नेम होता है वो होता है टोकोफेरोल होता है। एंड आपका विटामिन ई से क्या होता है, इनफर्टिलिटी होती है, मतलब आपकी इनफर्टिलिटी इसका एक डेफिशिएंसी डिजीज़ रहता है और आपके फ्रूट्स में, वेजिटेबल्स में ये पाया जाता है। अगर हम बात करें अब विटामिन बी की, तो विटामिन बी में आपके विटामिन बी वन होता है, बी टू होता है, बी थ्री होता है, बी फाइव होता है, बी फोर नहीं होता है, बी फोर कुछ नहीं होता है, देन बी सिक्स होता है, बी सेवन होता है, बी नाइन होता है, फिर बी ट्वेल्व होता है, ठीक है। हम इसकी बात करेंगे। सो आप देख सकते हो आपका बी वन का केमिकल नेम क्या है, थाइमीन है, जिसकी डेफिशिएंसी से बेरी बेरी होती है। फिर नेक्स्ट है आपका विटामिन बी टू, जिसका नेम है राइबोफ्लेविन, फ्लेविन और फ्लेविन से आपका क्या होता है, जैसे आपकी क्रैकिंग ऑफ स्किन हो जाती है, अपेयरेंस हो जाती है आपकी, रेडनेस आपकी आईज में आ जाती है, ठीक है। एंड आपकी जो cracking of your tongue etcetera आदि डेफिशिएंसी डिजीजेस, ठीक है। और इसमें आपके liver, meat, green vegetable, milk में ये सब कुछ पाया जाता है। मिल्क आपका जो है हर विटामिन उसमें पाया जाता है एक्सेप्ट विटामिन सी, आपको ये याद रखना है, ठीक है। विटामिन मिल्क में हर एक विटामिन मिलेगा आपको except vitamin D, sorry C, ठीक है, विटामिन सी। नेक्स्ट आपका है विटामिन बी थ्री की बात करें तो उसको क्या बोला जाता है, नायासिन बोला जाता है या नायासिन सिनामाइड बोला जाता है, ठीक है। और आपके जो ये बाल सफ़ेद होना, आपकी मेंटल स्टूपिडनेस, ये सब कुछ क्या है आपके, ये आपकी डेफिशिएंसी डिजीजेस है विटामिन थ्री की, ठीक है, बी थ्री की, ठीक है। आपका पेलेग्रा भी इसमें बोला जाता है कई बार, समथिंग लाइक दैट भी इसमें सिम्टम्स देते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे विटामिन फाइव की, बी फाइव की, मतलब बी फोर कुछ नाम का विटामिन नहीं है, बी फाइव है, उसको हम पेंटोथेनिक एसिड बोलते हैं। तो आपको पता है पेंटो किसको बोलते हैं, फाइव को बोलते हैं, तो पेंटोथेनिक एसिड सिर्फ इतना सा तो ईजी सा नाम आपको याद रखना है। इससे आपको क्या होती है, पेलेग्रा होती है, मतलब स्किन इरिटेशन होगी इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है आपका विटामिन सिक्स, जिसको आपको याद रखना है पेरिडॉक्सिन बोलते हैं जिसको, और इसमें आपके विटामिन सिक्स की deficiency, B six sorry B B मैं स्किप कर रही हूँ हर बार, तो विटामिन बी सिक्स से आपका क्या होता है, एनीमिया होता है, आपके स्किन डिजीजेस होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका विटामिन बी सेवन जो है आपका, उसको बायोटिन, जो कि आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, ठीक है। तो आप देख सकते हो पैरालिसिस, आपकी बॉडी एक्स, हेयर फॉल के लिए जो है वो आपका कौन रिस्पॉन्सिबल है, बहुत हद तक आपका विटामिन बी सेवन जो है वो रिस्पॉन्सिबल है। बी नाइन की बात करें, जिसको हम फॉलिक एसिड भी बोलते हैं या ग्लूटामिक भी बोलते हैं। तो ये सारे इससे क्या होता है, आपके फॉलिक एसिड क्यों दी जाती है आपको? यूजुअली जब आप में खून की कमी होती है आपको आयरन टैबलेट्स जो दी जाती है फॉलिक एसिड के साथ, वो इसलिए दी जाती है क्योंकि आप में अनीमिया होता है, या आपकी डायसेंट्री के लिए या स्कर्वी के लिए भी दी जाती हैं ये आपके लिए, ठीक है। अब बी ट्वेल्व की बात करेंगे, कोबालामिन की जो है, मिन की, जो कि आपका क्या है, आपका इसमें आपको मैग्नेटिक जो आपका एनीमिया रहता है वो इसमें आता है, ठीक है। तो ये आपके जो डिजीज़ेस थे और उनकी डेफिशिएंसी डेफिशिएंसी डिजीज़ेस और उनके केमिकल नेम्स हमने इस वीडियो में डिस्कस कर लिए हैं, जो कि यहीं से आपका मेनली जो है क्वेश्चन पूछा जाता है। बट फॉर योर इन्फॉर्मेशन ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए कि किस आ, किस चीज़ से आपको कौन सी विटामिन मिल रही है। और यहाँ से एक क्वेश्चन जो ये बन जाता है कि आ, मिल्क में कौन सा विटामिन प्रेजेंट नहीं होता है, तो विटामिन सी प्रेजेंट नहीं होता, बाकी सारे विटामिन मिल्क में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। सो आई होप सो आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल रही हो। एंड आपको एक और चीज़ याद मुझे याद आ गई है कि विटामिन ई जो है आपको वो ब्यूटी टैबलेट भी बोला जाता है उसको, मतलब आपका जो विटामिन ई है उसमें आपकी जितनी भी ब्यूटी से रिलेटेड जो है आपकी डिजीज़ेज़ रहती है वो उससे ठीक हो सकती है, जो छोटी मोटी रहती है आपकी, ठीक है। सो अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और एक और चीज़ है, अब जो हम बायोलॉजी एंड आपके लिए जो ये रहता है केमिस्ट्री के छोटी छोटी वीडियोज़ लेके आएंगे, ठीक है, रेगुलरली मतलब after two to three days हर रोज़ आपके लिए वीडियोज़ आती जाएगी। एंड uh, आपके मतलब रिस्पॉन्स पे डिपेंड करता है वो सीरीज़ आगे कंटिन्यू होगी या नहीं होगी। तो आप जितना अच्छा मुझे मोटिवेटेड फील करवा सकते हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, लाइक करो, यही चीज़ मैं आपसे डिमांड कर रही हूँ सिर्फ, तो आप इतना कर दीजिए मेरे लिए। That's all, thank you so much.